Hello student, myself Dr. Akhilesh Gupta, physiotherapy faculty at Indira Gandhi Institute of Paramedical Sciences. So as we were discussing the topic prolapse intervertebral disc. So yesterday we discussed about its uh, introduction and causes. Moving ahead, today we will discuss about its pathology. कि ये कैसे होता है, क्या-क्या चेंजेस आते हैं, क्या-क्या स्टेप होते हैं, क्या-क्या स्टेजेस होती हैं, कि क्योंकि जैसा कि पहले बोला था कि ये एक दिन का काम नहीं है या सडनली नहीं होता है ये PIVD किसी को भी, तो ये निरंतर, अ, शरीर में चेंजेस आते रहते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से होता है। तो वो चेंजेस क्या है वो हम आज Pathology के अंडर पढ़ेंगे। In this there is protrusion of nucleus pulposus from an opening space or gap in the annulus fibrosus. तो अगर हम इंटरनल, वैसे तो हमने जैसे मोटी-मोटी बात बोल दी कि प्रोलैप्स इंटरवर्टिब्रल डिस्क क्या है, ये स्लिप आउट हो जाना, इंटरवर्टिब्रल डिस्क जो कि दो एडजेसेंट वर्टिब्रा के बीच में होती है, फाइब्रोकार्टिलेज स्ट्रक्चर की बनी हुई, वो स्लिप कर जाती है, खिसक जाती है अपनी जगह से। लेकिन एग्जैक्टली क्या होता है वो हम इसमें पढ़ेंगे। तो ये देखिए बता रहे हैं कि in this there is protrusion, protrusion means वही स्लिप आउट होना, बाहर निकलना, किसका, न्यू इंटरवर्टिब्रल डिस्क एंड इंटरवर्टिब्रल में जो दो लेयर होती हैं उनमें से, अ, दोनों या किसी एक लेयर का खिसकना, जैसे कि न्यूक्लियस पल्पोसस जो कि इनर लेयर है, और कहाँ से न्यूक्लियस, अ, एनुलस फाइब्रोसम से, क्योंकि आउटर लेयर कौन सी है, एनुलस फाइब्रोसम। जब इनर लेयर आउटर लेयर को, अ, तोड़ेगी या ब्रेक करेगी तभी तो वो बाहर आ पाएगी, तो इसलिए आती है न्यूक्लियस पल्पोसस कहाँ से, एक गैप बन जाता है एनुलस फाइब्रोसम में जो कि आपकी आउटर लेयर है। अगर आप डायग्राम याद करें तो जो कि आपकी आउटर लेयर है उसको, अ, उसमें जो गैप बन जाता है दबने की वजह से, प्रेशर की वजह से, उससे वो बाहर निकल आता है। This space is created due to series of pathological changes as follows. तो जैसा कि हमने बात की थी कि ये एक दिन का काम नहीं है, ये एक चेन है, ये एक सीरीज है, ठीक है, कि लगातार प्रेशर पड़ रहा है, लगातार डीजनरेशन हो रहा है, वगैरह वगैरह चीजें हो रही हैं, उससे ये स्पेस बन रही है, किसमें, एनुलस फाइब्रोसम में एक जगह बन रही है। अब उस एनुलस फाइब्रोसम में जब जगह बन रही है तो उसके अंदर का स्ट्रक्चर क्या होगा, ऑटोमेटिकली बाहर आएगा, ठीक है। तो उसी तरह से ये एक, अ, सीरीज है, ठीक। अब वो क्या है, सबसे पहले आता है हम न्यूक्लियस डीजनरेशन की बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे कि न्यूक्लियस जो है अंदर का वो डीजनरेट करता है, यानी कि पुराना होता जाता है, खराब होता जाता है, ठीक है, उसके सेल खराब होते जाते हैं। This stage consist of softening of nucleus and its fragment. तो ये कह रहा है कि इसका जो ये जो न्यूक्लियस है ये कैसा कमजोर, सॉफ्टनिंग का मतलब यहाँ कमजोर से कमजोर होने लगता है और उसके इर्द गिर्द जो फ्रेगमेंट हैं वो भी कमजोर होने लगते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है स्टेज ऑफ न्यूक्लियस डिस्प्लेसमेंट। तो पहले तो कोई चीज़ कमज़ोर होगी, जब कोई चीज़ कमज़ोर होती है तभी तो वो अपनी जगह से खिसकती है, ठीक है। जैसे आप एग्जांपल ले लें कि, अ, नट बोल्ट से कसी हुई कोई चीज़ जब वो पुरानी हो जाती है या थोड़ी सी घिस जाती है तो क्या होता है, वो ढीली पड़ जाती है, तभी तो वो अपनी जगह से खिसकती है। तो उसी तरह से यहाँ भी है कि ये डीजनरेट कर रही, पुरानी हो रही है, तो वो अपनी जगह से खिसक रही है। अब वो कैसे खिसकती है, ये देखिए, nucleus displacement undergoes three stages. तो ये तीन स्टेजेस से होके गुजर, गुजरता है। मतलब कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि डिस्प्लेसमेंट बस एक बार दबा और बाहर आ गया, नहीं, ऐसा नहीं होता है। एक बार दबा और खिसक गया वो अपनी जगह से, नहीं, ऐसा नहीं, धीरे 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 होता है, ठीक है। तो सबसे पहला आता है स्टेज ऑफ डिस्क प्रोट्रूजन, यानी कि, अ, वो स्टेज जिसमें डिस्क बाहर आ रही है या आना शुरू हो रही है, डिस्क जो है वो बाहर आना शुरू हो रही है। In this stage there is bulging of nucleus due to constant pressure after becoming weaken. तो कहने का मतलब ये, ये वो स्टेज है जिसमें जो आपकी न्यूक्लियस है वो बल्ज, बल्ज का मतलब होता है बाहर निकलना, ठीक है, उभरना। जैसे कि आप देखते हैं आपके शरीर पे दाना हो जाता है तो दाना क्या है, उभरा उभरा हुआ होता है ना, ठीक उसी तरह से, ठीक है। तो उस तरह से समझिए कि अभी सिर्फ दाना निकला है जो कि आपके स्किन से बल्ज किया, बाहर निकला है, ठीक है, अभी सिर्फ बाहर निकला है, ठीक है। अब वो क्यों हो रहा है यहाँ, यहाँ ये कांस्टेंट प्रेशर, यानी डिस्क की बात करें तो कांस्टेंट प्रेशर पड़ने की वजह से, जो कि हमने बात की थी कि हम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कभी ना कभी ऐसा कुछ काम करते हैं जिससे हमारे डिस्क पे प्रेशर पड़ता है ना चाहते हुए भी, ठीक है। जैसे ज़्यादा देर खड़े होना, ज़्यादा देर बैठना, भारी सामान उठा देना, गलत पोस्चर की, अ, अ, गलत पोस्चर में होते हुए भारी सामान उठा देना, इन सब वजह से, ठीक है। तो ये कंटिन्यूस प्रेशर पड़ता है, तो इससे क्या होती है, जो न्यूक्लियस है वो कमज़ोर पड़ जाती है, ठीक है। और जब वो कमज़ोर पड़ेगी तो अपनी जगह से खिसकना शुरू कर देती है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है स्टेज ऑफ एक्सट्रूजन। ये फर्दर है, यानी प्रोट्रूजन का मतलब हल्का निकलना, ऐसे समझिए प्रोट्रूजन का मतलब हल्का निकलना और एक्सट्रूजन का मतलब ज़्यादा निकल आना, ठीक है। पहले थोड़ा सा निकला था, अब ज़्यादा उभर के निकल रहा है, इसी को बोलते हैं extrusion. In this stage the nucleus comes out of the annulus fibrosus but remains in contact with the disc. तो इनका कहने का मतलब है कि अब ये एनुलस इस स्टेज में क्या करती है, वो एनुलस फाइब्रोसस जो कि इंटरवर्टिब्रल डिस्क की बाहरी लेयर है उसको तोड़ देती है, ठीक है, और उससे बाहर निकल आती है, ठीक है। ठीक उसी तरह से समझिए जैसे आपका दाना है वो थोड़ा सा और बड़ा हो गया है और उसमें जो पीला वाला पार्ट होता है जिससे पस निकलता है वो बन गया है, कि उसने स्किन की लेयर को ब्रेक कर दिया। स्किन की लेयर आपकी एनुलस फाइब्रोसम से कंपेयर करिए तो एनुलस फाइब्रोसम को तोड़ दिया है और पीला पीला बाहर, मतलब पीला पीला मुंह बना लिया है पस के लिए, ठीक है, ठीक उसी तरह से, लेकिन अभी भी वो स्किन से अटैच है, अभी स्किन से जुड़ा हुआ है। तो ठीक उसी तरह से अभी भी ये न्यूक्लियस जो है, न्यूक्लियस पल्पोसस जो है वो एनुलस फाइब्रोसम से जुड़ा हुआ है, ठीक है, अब इसे बाहर झांक रहा है, पूरी तरह से बाहर आया नहीं है, ठीक है। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, देखिए दो एडजेसेंट वर्टिब्रा के बीच में देखिए रेड वाला कलर जो ग्रीन गोले के अंदर है, ग्रीन गोले के अंदर ये डार्क रेड देख रहे हैं ना, इसी तरह से निकलता है, ठीक है, एकदम बाहर पता चलने लगता है, ठीक। तो ये होता है आपका स्टेज ऑफ एक्सट्रूजन इस तरह से, लेकिन अभी भी वो अंदर की ए, जो लेयर है आपकी एनुलस फाइब्रोसस उससे अभी जुड़ा हुआ है, ठीक है।
अब नेक्स्ट हम बात करेंगे stage of sequestration. Stage of sequestration. In this stage the prolapse disc get detached from the disc. तो ये कहने का मतलब है कि अब ये एनुलस फाइब्रोसस जो है, जो कि बाहरी लेयर है, उससे न्यूक्लियस जो है वो पूरी तरह से अलग हो जाता है और बाहर की तरफ आ जाता है, यानी एकदम बाहर फेंक देता है या बाहर आ जाता है। अब इसका एनुलस फाइब्रोसम से कोई कांटेक्ट नहीं रहता है। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, देखिए ये जो अंदर वाला मान लीजिए नीला नीला जो है, ऐसा होता नहीं है, डिफ्रेंशिएट करने के लिए आपको दिखाया जा रहा है कि आप पहचान सकें। तो या डार्क नीला वाला है वो है आपका न्यूक्लियस पल्पोसस, और बाहर जो लाइट ग्रीन है वो है आपका एनुलस फाइब्रोसम। तो ये देखिए न्यूक्लियस पल्पोसस जो है इसने एक गैप बनाया, रास्ता बनाया अपने लिए, और ये देखिए पूरा नीले बह के पूरा बाहर आ गया ये, ठीक है। ये होता है सिक्वेस्ट्रम, जब ये उसकी वॉल को तोड़ दे और उससे बाहर आ जाए, ठीक है, उससे कॉन्टैक्ट छोड़ दें, तो ये होता है आपका आपका स्टेज ऑफ सिक्वेस्ट्रेशन। अब इसको हम कैसे समझें, देखिए जब आपके फोड़ा हुआ, ठीक है, हल्का सा निकला, स्टेज ऑफ प्रोट्रूजन, थोड़ा और बड़ा हुआ और उसमें पीला पीला मुंह बन गया पस के लिए, स्टेज ऑफ एक्सट्रूजन। अब उस पस को या पस फूट गया किसी चीज़ से टकरा के या आपने ज़बरदस्ती दबा के फोड़ दिया, तो जब दबा के फोड़ देते हैं तो क्या होता है, वो पीला पीला पार्ट निकल जाता है और सिर्फ स्किन में एक फोड़े वाली जगह पे सिर्फ एक छोटा सा छेद रह जाता है। तो वो है आपका स्टेज ऑफ सिक्वेस्ट्रेशन, यानी पूरी तरह से अब वो पस जो है वो आपकी स्किन से डिटैच हो गया है या उस फोड़े वाली जगह से डिटैच हो गया है, ठीक है। उसी तरह से ये स्टेज ऑफ सिक्वेस्ट्रेशन होता है। हालांकि दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं, वो इन्फेक्शन की वजह से होता है और ये आ, आपकी खराब पोस्चर की वजह से होता है या आपके न्यूक्लियस के डिजनरेशन की वजह से होता है, लेकिन एक कंपैरिजन करने के लिए है, ठीक है। तो अब आप नीचे एक डायग्राम देख रहे हैं जिसमें चार डिस्क बनी हुई हैं, ठीक है। तो सबसे पहला है डिस्क डीजनरेशन, यानी कि ये देखिए, थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ नाम के साथ तो आपको समझ में आएगा। देखिए स्टेज ऑफ डिस्क डीजनरेशन, ठीक है, ये देखिए स्टेज ऑफ, तो सबसे पहला है डिस्क डीजनरेट करनी शुरू करती है धीरे धीरे धीरे, फिर हल्का सा बाहर आती है, देखिए इसका शेप बिगड़ रहा है ना, देखिए हल्का सा शेप बिगड़, तो ये है प्रोलैप्स, हल्की सी बाहर आई। नेक्स्ट है एक्सट्रूजन, इसने क्या किया, जो आपकी बाहर वाली लेयर है एनुलस फाइब्रोसम उसको ब्रेक कर दिया, देखिए उसको अभी ऊपर वाले में ब्रेक नहीं है, नीचे वाले में ब्रेक है, ये बाहर आ गया। और नेक्स्ट सिक्वेस्ट्रेशन सबसे लास्ट, जिसमें देखिए ये एकदम तोड़ के बाहर बाहर एकदम बाहर आ गया, देखिए ये देख रहे हैं ना, ठीक है, छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ गया, ये एकदम बाहर आ गया, ये है सिक्वेस्ट्रेशन। हम्म अब नेक्स्ट स्टेज आती है, यानी कि पहली स्टेज थी आपकी कौन सी, न्यूक्लियस डिजनरेशन, दूसरी थी स्टेज ऑफ न्यूक्लियस डिस्प्लेसमेंट, जो कि तीन तरीके से होती है, तीन तरीके से होती थी, प्रोट्रूजन, एक्सट्रूजन और सिक्वेस्ट्रेशन। अब इसमें तीसरी स्टेज आती है जो कि है आपकी स्टेज ऑफ फाइब्रोसिस। तो फाइब्रोसिस का जनरल वर्ड यही होता है कि किसी भी सॉफ्ट टिश्यू का या किसी भी आ, मतलब हाँ सॉफ्ट टिश्यू कार्टिलेज हो गया, मसल्स हो गया, लिगामेंट हो गया, टेंडन हो गया, इन सब का हार्ड हो जाना, ठीक है, डीजनरेट करके हार्ड हो जाना, कड़ा हो जाना, ठीक है। तो जैसे कि आपका जब आपका फोड़ा फूट गया तो वहाँ की स्किन क्या होगी, थोड़ी सी हार्ड हो जाती है ना, कड़ी हो जाती है, ऊपर पपड़ी जम जाती है, वो जो छेद होता है, तो ठीक उसी तरह से समझिए कि स्टेज ऑफ फाइब्रोसिस ये कड़ी होने लगती है। अब एग्जैक्टली क्या होता है ये देखते हैं। This stage is also known as stage of repair, यानी कि अब ये धीरे-धीरे सही होना शुरू कर रही है, इसीलिए इसको हम स्टेज ऑफ रिपेयर कहते हैं। धीरे-धीरे सही होना शुरू कर रही है, ठीक है। The prolapse nucleus pulposus becomes fibrosed and flattened and undergoes calcification. तो कहने का मतलब है जो प्रोलैप्स न्यूक्लियस जो बाहर आया था, प्रोलैप्स न्यूक्लियस, ठीक है, एकदम बाहर जब आ गया था सिक्वेस्ट्रेशन के बाद, ठीक है, और कोई देखिए सबसे बड़ी बात है, कोई ज़रूरी नहीं है कि तीनों स्टेज किसी ना किसी में आए, हर किसी में तीनों स्टेज आए। किसी में पहली स्टेज के बाद ही रुक सकता है अगर हम ट्रीटमेंट सही से ले लें, किसी में दूसरी स्टेज आने के बाद हमने ट्रीटमेंट ले लिया तो सही हो सकता है। जब हम बिल्कुल ट्रीटमेंट कुछ नहीं करते हैं, ठीक है, और लगातार अपने पॉस्चर को वैसा ही रखते हैं या वैसी गलती करते रहते हैं, कहने का मतलब है, तो वो स्टेज थ्री तक पहुंच जाता है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर स्टेज वन हुई है तो स्टेज थ्री होगी ही होगी, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। हम हो सकता है पहले ही स्टेज पे रोक लें, हो सकता है दूसरे स्टेज पे रोक लें, हो सकता है तीसरे स्टेज के बाद हम, आ, आ, उसका इलाज करना शुरू करें, ठीक। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, प्रोट्रूजन, एक्सट्रूजन और सिक्वेस्ट्रेशन जरूरी नहीं है कि हर किसी में हो ही हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो the prolapse nucleus pulposus becomes fibrosed. Fibrose का मतलब कड़ा हो जाना, जिसे हम कहते हैं फाइब्रोसिस हो जा रहा है, कड़ा हो जा रहा है, ठीक है। एंड फ्लैटन, चपटा हो जाता है। जैसे कि आपने देखा ना, जब वो निकल जाएगा तो क्या होगा, जब कोई चीज़ कहीं से निकल जाती है छेद करके तो क्या होता है, वो पूरी पिचक जाती है, चपटा हो जाती है ना, तो उसी तरह से ये भी चपटा हो जाएगी। जैसे आपका फोड़ा जब वो पस निकल जाता है तो धीरे धीरे कम होने लगता है, ठीक है, सूखने लगता है और धीरे धीरे कम होने लगता है, ठीक। तो उसी तरह से मतलब पतला होने लगता है, ठीक। तो ये उसी तरह से फ्लैट हो जाता है और अंडरगोज कैल्सिफिकेशन, और वहाँ कैल्सिफाई होने लगता है, ठीक है, यानी कैल्शियम इकट्ठा होने लगता है, एक नेटवर्क बना लेता है। हीलिंग का ये प्रोसेस है, ये हीलिंग में होता है। कोई भी हीलिंग हो आपकी, कहीं भी चोट लगी हो, तो ये हीलिंग का प्रोसेस होता है कि वहाँ कैल्सिफिकेशन होने लगता है, एक जालनुमा नेटवर्क बन जाता है जो कि उसको हील करने में ब्लड सप्लाई तेज हो जाती है वहाँ की, वगैरह वगैरह चीज़ें हो जाती हैं, तो वो सही होने लगता है, ठीक है। ये एक नेचुरल फिनोमिना है। तो वो अंडरगोज कैल्सिफिकेशन, वहाँ कैल्सिफिकेशन होने लगता है, कैल्शियम इकट्ठा होने लगता है, ठीक है। अब ये लास्ट डायग्राम देखिए, इसमें आप स्टेजेस ऑफ Pathology को देख सकते हैं कैसे होता है डायग्राम के थ्रू, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे ये देखिए जो नीले बॉक्स में आप देख रहे हैं, ठीक है, जो नीले बॉक्स में देख रहे हैं, ठीक, ये है आपका नॉर्मल डिस्क, एकदम हेल्दी डिस्क है जिसमें कोई चेंज नहीं आया है, एकदम सही है। नेक्स्ट है आपकी डिस्क डीजनरेशन, यानी कि डीजनरेटेड डिस्क, यानी कि जो डिस्क डीजनरेट करना शुरू कर दे, देखिए फटना शुरू हो गया ना बीच बीच से, ठीक है, ये है। फिर ऑरेंज कलर के अंदर, ठीक है। फिर तीसरा है आपका, ऊपर से तीसरा है आपका बल्जिंग डिस्क, यानी जो धीरे धीरे हल्का हल्का निकलने लगती है, हल्की हल्की बाहर आने लगती है। ये ग्रीन, ग्रीन इस बॉक्स के अंदर देखिए हल्की हल्की बाहर आने लगती है। फिर नेक्स्ट है हर्निएटेड डिस्क, या इसको आप कह सकते हैं एक्सट्रूजन, एक्सट्रूजन डिस्क, ठीक है, एक्सट्रू, एक्सट्रूजन स्टेज कह सकते हैं हर्निएटेड डिस्क। ये देखिए पूरी तरह से देखिए इसने जो पिंक कलर के बॉक्स में देखिए, देखिए दिख रहा है ना, ये हल्का सा लाइट नीला स्ट्रक्चर बाहर आ गया, ठीक है, ये हल्का सा लाइट नीला स्ट्रक्चर बाहर आ गया, ये है आपका स्टेज ऑफ एक्सट्रूजन, ठीक है। ये देखिए नीला नीला दिख रहा है ना आपको, ये उसके एनुलस फाइब्रोसस जो बाहर वाली लेयर थी उसको फाड़ के बाहर आ गया है, ठीक है, छेद करके बाहर आ गया है, ये लाइट नीला, यही आपका न्यूक्लियस पल्पोसस, ये बाहर आ गया। नेक्स्ट है, अब सबसे लास्ट हम बात करेंगे, ठीक है, स्टेज ऑफ फाइब्रोसिस। तो स्टेज ऑफ फाइब्रोसिस में देखिए कुछ इस तरह से होता है, ये देखिए ये जगह पतली हो गई, हमने बोला था फ्लैटेंड हो जाती है, एक तो कड़ी हो जाती है, दूसरी फ्लैटेंड हो जाती है। तो देखिए एक तो पतली, बाकी वर्टिब्री से आप कंपेयर करिए, देखिए कितनी मोटी है, कितनी मोटी है, और यहाँ देखिए थिनिंग ऑफ डिस्क, यानी डिस्क पतली हो गई क्योंकि उसके अंदर का जो मटेरियल था वो निकल गया, तो अब वो पतली हो गई। अब पतली होने के बाद देखिए ये क्या, देखिए जिगजैग मैनर में हो गई। ये क्या है इसका, ये यहाँ ऑस्टियोफाइट्स इकट्ठा होने लगे, यानी कैल्सिफिकेशन होने लगा वहाँ। देखिए तो ये टेढ़ी मेढ़ी हो गई, ये देखिए, ये देखिए ये टेढ़ी मेढ़ी होने लगी, ठीक है। तो ये स्टेज ऑफ रिपेयर का मतलब ये नहीं है कि वो सही हो रही है, स्टेज ऑफ रिपेयर का मतलब है कि जो खराब था, ठीक है, जो गड़बड़ थी, वो अब अपनी पुराने वापस स्थिति में जा रही है, ठीक है। सही नहीं हो रहा है क्योंकि जब तक आप इलाज नहीं करोगे तब तक वो सही नहीं होगा। स्टेज ऑफ रिपेयर का मतलब है वो जो आपका जो एनुलस फाइब्रोसस जो फट गया था, कट गया था, स्पेस बन गई थी बाहरी वाली लेयर में, जिसकी वजह से अंदर वाली लेयर बाहर आ गई, उसको रिपेयर होता है, यानी वो छेद अब बंद होने लगता है, ऐसे कह सकते हैं। जैसे आपके फोड़ा हो जाता है तो पस निकाला तो छेद बन गया, अब वो छेद धीरे धीरे भरने लगता है, ये वही है, ठीक है। लेकिन अगर आप उसका इलाज नहीं करोगे, एंटीबायोटिक या जो भी नहीं खाओगे, फोड़ा सही नहीं करोगे, तो क्या होगा, फिर से फोड़ा हो जाएगा। तो यहाँ यही है कि ये फिर से हो सकता है, ठीक है, लेकिन अभी ये फॉर अ टाइम बीइंग ये ठीक हो रहा होता है, ये, ये वो है स्टेज ऑफ रिपेयर, बिना इलाज किए ये सही नहीं होगा, ठीक है। तो ये स्टेज ऑफ रिपेयर है उस एनुलस फाइब्रोसिस जो बाहरी लेयर है उसके हील होने का, उसके रिपेयर होने की बात कर रहे हैं। वो जो फटा था मुंह या खुल गया था मुंह, वो बंद होने लगता है, ठीक है। और ये ऐसे डीजनरेट, ये ऐसे देखिए फाइब्रोस ऑल्सीफाई होने लगता है, ये कैल्सीफाई होने लगता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक you class.